सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे Cengage Algebra की, जिसमें कि चैप्टर है Matrices, जिसकी Concept Application Exercise 13.4 हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए इसका पहला क्वेश्चन देखिए। सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं, तब तक आप उसका पिक्चर देखिए जो आपके स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि if A and B are matrices of same order, मतलब दो Matrices हैं ए और बी, उनका ऑर्डर सेम है, then prove that A B transpose minus B A transpose is a skew symmetric matrix. A और बी दो Matrices हैं सेम ऑर्डर की, और अगर ए बी ट्रांसपोज जो टी बना है वो ट्रांसपोज होता है, ट्रांसपोज आप जानते हैं जिसमें रो को कॉलम में चेंज कर दिया जाता है, और B A transpose is a skew symmetric matrix, ये एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। देखिए कैसे इसको लगाते हैं, जरा देखिए ध्यान से। आपको प्रूफ करना है, टू प्रूफ, ऑर्डर सेम है ये ध्यान रखिएगा। टू प्रूफ, ये नहीं कहा स्क्वायर मैट्रिक्स है, ऐसा नहीं बोला कि A B matrix of same order square matrix, ऐसा नहीं बोला है। यानी अगर ए थ्री क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है तो बी भी थ्री क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है, ऐसा बोला है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं प्रूव करिए कि A B transpose minus B A transpose is skew symmetric, skew symmetric matrix है, ये हमको प्रूव करना है। तो सबसे पहले तो स्क्यू सिमेट्रिक का कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कि भाई स्क्यू सिमेट्रिक प्रूव करने के लिए आपको कौन से, एक सेकंड जरा, कौन से फंडा का इस्तेमाल करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है ना, हाँ देखो ध्यान से। हम ये जानते हैं कि अगर कोई भी ऐसी मैट्रिक्स दी हो जिसका ट्रांसपोज करने पर वो मैट्रिक्स एज, एज it is आ जाए तो वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है, ये हम जानते हैं, है ना, सममित कहा जाता है हिंदी में। और अगर ये माइनस में आ जाए तो इसको स्क्यू सिमेट्रिक कहते हैं। यानी अगर इस मैट्रिक्स का कुछ नाम दे दें हम सी, भाई मैट्रिक्स ही होगी ना, इसको जब कैलकुलेट करोगे कि एक मैट्रिक्स आएगी, अगर इसका नाम सी दे दें तो हम इस सी का ट्रांसपोज करने जा रहे हैं, और ट्रांसपोज करने से जो रिजल्ट आया, अगर वो माइनस सी आ गया, अगर हमको नहीं मालूम आएगा नहीं आएगा, अगर वो माइनस सी आ गया तो ये सिद्ध हो जाएगा ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है। चलिए देखते हैं अब हम क्या करने जा रहे हैं। नाउ हम सी ट्रांसपोज करने जा रहे हैं, मतलब ये पूरी जो वैल्यू है A B transpose minus B into A transpose का होल ट्रांसपोज करने जा रहे हैं। अब आपको ट्रांसपोज मैट्रिक्स माइनस दो मैट्रिक्स माइनस करने पर अगर ट्रांसपोज करते हैं तो उसका क्या कंसेप्ट होता है ये क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो हमने पढ़ रखा है अगर दो मैट्रिक्स माइनस करेंगे और उसका ट्रांसपोज करेंगे या अलग-अलग ट्रांसपोज करके माइनस करेंगे, रिजल्ट will be same. यानी ये ट्रांसपोज साइन इन दोनों में अलग-अलग चढ़ जाएगा, यानी ये बन जाएगा ए बी ट्रांसपोज के ऊपर transpose minus बी ए ट्रांसपोज के ऊपर ट्रांसपोज, एक के ऊपर ट्रांसपोज नहीं, का भी ट्रांसपोज, वो ऊपर ट्रांसपोज नहीं, ऊपर तो पावर टी हमने चढ़ाई है, ठीक है। अब बताइए ये क्या रूल होता है, अगर ए इंटू बी मैट्रिक्स है और उसका ट्रांसपोज करते हैं तो क्या तरीका होता है, पहले बी का ट्रांसपोज होता है फिर ए का ट्रांसपोज होता है, मालूम है ना। एक्चुअली ट्रांसपोज का साइन डैश होता है, इसलिए हम डैश लगाने की आदत है। क्यों होता है आप जानते हैं कि अगर ए बी का मल्टीप्लाई मान लिया आपने किया होगा तो अगर ये टू क्रॉस थ्री की रही होगी, ये थ्री क्रॉस टू की रही होगी, तभी तो मल्टीप्लाई का, इसका मल्टीप्लाई संभव है नहीं, वो ऑर्डर सेम है, वो बात की बात है, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। तो अगर आप ट्रांसपोज कर दोगे तो इसका ऑर्डर थ्री क्रॉस टू हो जाएगा, इसका भी थ्री क्रॉस टू हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई नहीं हो सकता, तब इसको पहले लिखना पड़ेगा three cross two, sorry two cross three, तो इसको पहले लिखना पड़ेगा तब मल्टीप्लाई हो पाएगा ना। तो हम जानते हैं ये जो ट्रांसपोज साइन है जब लगाते हैं तो इसमें उल्टा लिख देते हैं, मतलब पहले इसका ट्रांसपोज करेंगे, यानी इसको कैसे लिखेंगे, बी ट्रांसपोज का transpose into A transpose minus A transpose का transpose into B transpose. Step step समझते जाओ, होता नहीं, पौड़ी पौड़ी चढ़ता जा, जय माता दी कहता जा, तब समझ में आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, ट्रांसपोज का ट्रांसपोज करोगे तो फिर वही मैट्रिक्स आ जाएगी, यानी ये आ जाएगा B A transpose minus A B transpose. अगर ध्यान से देखो ये भाई साहब बिल्कुल ऐसे ही कुछ लिखे हुए हैं, नहीं लिखे हुए, जी हाँ। अंतर यह है कि यहाँ पर गड़बड़ यह है कि आगे पीछे लिखे हैं, ये पहले लिखा है, ये बाद में लिखा हुआ है। तो अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो ये बन जाएगा A B transpose minus B A transpose, बोले तो माइनस का सी। क्या सिद्ध किया आपने, इस मैट्रिक्स का नाम सी दिया था, उसका ट्रांसपोज किया और निगेटिव सी आ गया, इसका मतलब ये हो गया सो सी, सी बोले तो ये वाला है is skew symmetric, is skew symmetric matrix, symmetric. Have you got this question? हम एक एक क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं जानबूझ करके, समय की मजबूरी हमारी भी है और प्लस आपकी भी है, बहुत सारे काम हमारे पास भी होते हैं, ठीक, बहुत सारे क्लासेस, काम मतलब काम तो आपके लिए हम करते हैं, तो बहुत सारे क्लासेस के वीडियोस बनाने होते हैं, तो एक एक करके करते हैं जितना समय मिल जाता है। Next in the next video, thank you.